एक बहुत ही अच्छा आज मसाला तैयार करेंगे और जिससे हम कम मेहनत में तीन सब्जियों को तैयार कर सकते हैं, भरवा सब्जियों का मसाला।
नमस्ते, good morning friends. I hope कि सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो बस अब बच्चों के स्कूल खुल गए हैं तो सुबह सुबह हो जाती है सब मम्मियों की टेंशन ही शुरू कि लंच बच्चों का देना है, सुबह ब्रेकफास्ट कराना है। तो बस मैं भी सुबह को स्कूल भेज रही हूँ और वो बिल्कुल सब्ज़ी पराठा ले जाना पसंद नहीं करती, स्नैक्स वगैरह बनाए थे तो वो बस मैंने आप ही बना दिए थे। तो अब बस वो अपने पापा के साथ जाएगी, गर्मी की वजह से साइकिल नहीं ले जा रही है और बस ये लंच में आते हैं तो उसको ले आते हैं फिर स्कूल से।
आज वो कौन सा मसाला है जिसको मैं तैयार करूंगी और उससे हम तीन सब्जियां भरेंगे, जो कि मैं अभी दिखाऊंगी मैं उससे कौन कौन सी सब्जियां भरने वाली हूँ।
तो चलिए मैं बताती हूँ मैंने कौन कौन सी सब्जियाँ ली हैं। एक है shimla mirch, परमल और बैंगन, और मैंने कुछ ली हैं भिंडी। लेकिन थोड़ा सा भिंडी के लिए थोड़ा सा चेंज होगा, बाकी सेम मसाला रहेगा। तो चलिए मैंने इसको धो लिया है और धो के इसका हल्का सा छिलका परमल का मैं निकाल दूँगी और बाकी इनको shimla mirch को भी मैं बीच से इसका डंठल निकाल लेंगे। एकदम किनारे किनारे से चाकू से दबा दबा के निकाल लेना है, ज़्यादा कट नहीं लगाना, नहीं तो आलू बाहर आएगा। और ऐसे ही परमल में भी बीच में कट लगाना, ऊपर से हल्का सा खुरच देना और उसके बाद इसका बीज निकाल देना और बीज निकाल देंगे। और जो ये बैंगन है, बैंगन को मैंने दोनों तरह से आप बना सकते हैं, डंठल से भी और बिना डंठल के भी। और थोड़ा सा बीज अंदर से निकाल देना बैंगन का, बहुत ज़्यादा इस पेस्ट नहीं करना है, बैंगन को एकदम खाली नहीं करना है, बस थोड़ा सा निकाल देना जितना इजीली निकल जाए। बाकी भिंडी को भी बीच में कट लगा दिया। उसके बाद मैंने ले लिया एक फ्राई पैन में थोड़ा सा बेसन। पहले हमने बेसन को रोस्ट करके निकाल लेंगे फ्राई पैन से, बिना ऑयल के करना है। उसके बाद मैंने मस्टर्ड ऑयल डाल लिया उसी पैन में और इस मस्टर्ड ऑयल में आ, मैं डाल दूँगी बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च। तो इनको हम हल्का सा भून लेंगे, मतलब कलर चेंज नहीं करना, बस भूनना है इसको हल्का सा। और इसके बाद मैं जो नॉर्मल हम सब्जी में मसाले डालते हैं वो मसाले डालेंगे एक एक करके, जैसे कि थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा देगी मिर्च, हल्दी, नमक, धनिया पाउडर, और अगर आपके पास अदरक और लहसुन का पेस्ट है तो वो डाल दीजिए, पाउडर है तो वो डाल दीजिए, नहीं तो कच्चा है तो उसका पेस्ट बना के डाल दीजिए। अदरक और लहसुन का पेस्ट डलेगा। और उसके बाद बस इन मसालों को प्याज के साथ भून लेंगे। और इसमें मैं जो बेसन है उसको डाल दूंगी, भूनने के बाद, मसाले भूनने के बाद बेसन को डाल दूंगी। और दो आलू को उबाल के उसका पेस्ट बना के रख रखा है, मतलब उनको पीस के रख रखा है। आलू को जैसे फोड़ लेते हैं उस तरह से जो हम पराठों में भरते हैं उस तरह से फोड़ के रख लिया है उनको। तो बस ये बेसन के बाद मैंने आलू मिला दिया इसमें और अब ये मसाला मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी और ठंडा होने के बाद हम इसमें भर लेंगे सारी सब्जियों में। खाली ये ना भिंडियों में नहीं भरा जाएगा। और ये चीज़ मैं थोड़ा सा बीच में इस वो हो गया था, मुझसे छूट गया था बताना और मसाला निकालना, ये मुझे बीच में आलू डालने से पहले का जो प्रोसीजर था उसी समय मुझे भिंडी के लिए निकालना था। तो चलिए वो मैं अभी बताती हूँ आपको, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मैंने ये तीन सब्जियों में भर लिया था, शिमला मिर्च में, परमल में और बैंगन में। तो इस तरह से भर के फिर मैंने इसके बाद थोड़ा सा भिंडी के लिए अलग से फिर किया मसाला तैयार। और मसाले को ना थोड़ा उस तरह से भरें क्योंकि जब सब्जियां सॉफ्ट होंगी तो आलू फिर बाहर आएगा निकल के, तो बहुत ज़्यादा अभी आलू ना भरें, जितना उसमें इजीली आ जाए उतना आलू भर दें और बाकी ज़्यादा दबा दबा के ना भरें। तो चलिए मैं सारे भर लेती हूँ इसी तरह से। तो बस मैंने ये देखिए भर लिए हैं शिमला मिर्च और ये सब। तो इनको मैं रख देती हूँ फ्राई पैन में, मतलब कढ़ाई में बनने के लिए, और भिंडी के लिए भी मैं मसाला अभी तैयार करूँगी। तो ये कढ़ाई है, अगर लोहे की कढ़ाई है तो ज़्यादा अच्छा है। मेरी लोहे की कढ़ाई ना बीच में से गहरी है तो उसमें एक ही जगह ऑयल इकट्ठा हो जाता है, तो इसके लिए फ्लैट सी मतलब कढ़ाई चाहिए ताकि ये बराबर सिकें सारी चीज़ें। तो परमल में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है, तो मैंने परमल को थोड़ा सा बीच में रख दूँगी किनारे जिधर आँच ज़्यादा लगती है, और बाकी बैंगन और शिमला मिर्च तो जल्दी हो जाते हैं। अच्छा, शिमला मिर्च को अगर किसी को कच्चा इसका टेस्ट अगर अच्छा नहीं लगता है तो इसको पानी में थोड़ी सी दो पाँच दस मिनट के लिए उबाल लें और तब भरें इसे, तो उसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए भिंडी के लिए मैं अब कर लेती हूँ मसाला, लेकिन वही प्रोसेस है जो मैंने पहले किया था। बेसन को भून के इसको निकाल लूँगी और फिर थोड़ा सा ऑयल डालूँगी और फिर इसमें प्याज डालूँगी। तो बस मैं उस समय ना, जब मैंने इनका मसाला तैयार किया था तो उस समय मैं भिंडी का निकालना भूल गई थी। तो ये मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि आप भी उस समय ही निकाल लें अगर भिंडी भर रहे हैं तो। तो मैं ये भूल गई थी, तो फिर मैंने ये भिंडी के लिए दोबारा से मसाला किया तैयार। तो बस सेम प्रोसेस है यहाँ तक जहाँ तक हमने बेसन डाला था। तो मसाले डालने के बाद ये मैंने बेसन डाल दिया और बस बेसन को मिला के गैस बंद कर देंगे। अब भिंडी को भर के, और भिंडी तो बहुत जल्दी हो जाती है, तो मेरी और सब्जियां पक गई थी, तो उसके बाद मैंने भिंडी भी उसी कढ़ाई में रख दी है, ढक दी है। तो ये तो पाँच दस मिनट में पक जाती है और उसके बाद हमारी भरवा मसालेदार बेसन भिंडी तैयार है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो ना तो लाइक share subscribe ज़रूर करना चैनल को। और इधर हमारे परमल भी भर गए हैं, बैंगन, परमल, shimla mirch सब तैयार हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.